नमस्कार, Punyashlok ahilyabai शो में हम देख रहे हैं कि खंडेराव होल्कर ने जीत लिया है दिल। जी हाँ, खंडेराव होल्कर ने ऐसा कारनामा कर दिखाया है जिसकी बदौलत मालवा की महिलाएं खंडेराव होल्कर के इस निर्णय, इस कर्म और इस भावना की कायल हो गई हैं। देखिए, खंडेराव होल्कर ने सारजा की मदद की उस वक्त जब सारजा अकेली थी, उसे और देवी अहिल्या को, या यूं कहें कि मालवा की स्त्री जाति को आवश्यकता थी किसी ऐसे चमत्कार की जो उन्हें विजय दिलवा दे इस युद्ध में। युद्ध था पुरुषों की रूढ़िवादी सोच और महिलाओं की विकासशील और परिवार को आगे ले जाने की, सुरक्षा प्रदान करने की सोच के बीच में। खंडेराव होल्कर सारजा का साथ देते हैं, उसे गुरु मंत्र देते हैं, उसे कुछ दावपेच भी सिखाते हैं। इस निर्णायक युद्ध में काम आए और निर्णय होता है सारजा के पक्ष में ही। मगर जब ये बात पता चलती है कि खंडेराव होल्कर ने साथ दिया था सारजा का देवी अहिल्या का इस मुहिम में, क्योंकि अब से पहले सबको लग रहा था कि हर पुरुष स्त्री जाति के इस कृत्य के, इस सोच के, इस विचारधारा के खिलाफ है या फिर इस मुहिम के खिलाफ है, मगर नहीं, ऐसा नहीं था। स्त्रियों के खिलाफ एक शख्स नहीं खड़ा था, वो थे खंडेराव होल्कर। और जब सारजा ये बात बताती है तो गौतम भाई सरकार की आंखें छलक पड़ती हैं, खुशी के आंसू, बल्कि गर्व के भाव उनके चेहरे पर होते हैं। क्यों? क्योंकि किसी भी कोख को गर्व होगा कि उसने एक ऐसे पुरुष को जन्म दिया है, वो भी ऐसे वक्त जब लोग स्त्रियों को हीन समझते हैं, जो स्त्रियों के साथ खड़ा है, उनका साथ देता है, उनकी हौसला अफजाई करता है, उनकी जीत की मनोकामना करता है। और वाकई में खंडेराव होल्कर का ये विचार सुन करके, देख करके खंडेराव होल्कर ने जिस तरीके से देवी अहिल्या का मतलब साथ दिया, और कहते ना कि दरिया में डालो नेकी करो, बिल्कुल वैसे ही उन्होंने क्या किया, किसी को बताया नहीं, कानों कान खबर नहीं होने दी कि वो स्त्री जाति के लिए सोचते हैं, अच्छा उनके लिए करते भी हैं। और खंडेराव होल्कर इसे सिर्फ और सिर्फ अपना कर्तव्य बताते हैं, और कर्तव्य का निर्वाह यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इसी पुरुष ने किया है। बेशक तुकोजी साथ में थे, मगर चाह करके भी साथ दे नहीं पा रहे थे, लेकिन खंडेराव होल्कर ने साथ भी दिया। और वाकई में जब गौतम भाई साहब की आंखें खुशी से भर आई थी तो मेरे ख्याल से हर किसी को हमें यही लग रहा था, खंडेराव में बात तो है।